आप सभी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम। मैं Raviraj Baudh, गाजीपुर यूपी से, साथ में प्रीति बौद्ध। और बहुत बताते हुए दुख हो रहा है कि जो 110 गरीब बहनों की शादी कराई जा रही थी युवा शक्ति सेवा संस्था के तरफ से, जो कि ये शादियाँ हलधरपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत होने वाली थी 15 दिसंबर को, वो सरकार द्वारा परमिशन न मिलने पर स्थगित कर दी गई हैं, अर्थात रोक दी गई हैं, टाल दी गई हैं। फिर कोई दूसरा डेट जैसे ही अ, सरकार के द्वारा, प्रशासन के द्वारा निर्देशित किया जाएगा, उस डेट को ये शादी कराई जाएगी। तो हमें बहुत दुख है और दुख के साथ आप सभी को सूचित करना पड़ रहा है। हम लोग मजबूर हैं, संविधान का उल्लंघन नहीं कर सकते हम लोग। हम लोग बाबा साहेब को मानने वाले लोग हैं। और हमारे साथ अभी डॉक्टर दीपक राज जी हैं, जो मिशन के अच्छे गीतकार हैं, प्रीति बौद्ध जी हैं और आदरणीय चंदन सिंघानिया जी हैं, सिपाही राज जी हैं। चंदन चंदन सिंघानिया भैया जी आदरणीय सोनू कुमार राणा भैया के साथ दिन रात मेहनत करके और इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए 110 गरीब बहनों की शादी कराने के लिए दिन रात मेहनत किए हैं, जो अभी हमारे साथ मौजूद हैं। और मैं चाहूँगा कि आप लोग इस जो कार्यक्रम जो टल गया है, इस पे इनकी प्रतिक्रिया सुनें। बताइए सर जी, आपकी इस पे क्या प्रतिक्रिया है?
सबसे पहले आप सभी को जय भीम, नमो बुद्धाय। मैं चंदन सिंघानिया, युवा शक्ति सेवा संस्था के कार्यकर्ता हूँ। पंद्रह दिसंबर 2020 को हलधरपुर मैदान में 110 बहन बेटियों की शादी कराया जा रहा था, जो कि कोरोना महामारी के वजह से ये शादी का जो हम लोग का परमिशन था, डीएम साहब ने कैंसिल कर दिया है। बहुत दुख हो रहा है हम लोग को कि समाज में, समाज को क्या हम लोग जवाब दें, क्या कहें उनसे कि वो लोग हमारी बातों को समझे। बहुत लोगों का ऐसे ऐसे कॉल आ रहा कह रहे हैं आप लोग हम हम लोग की इज़्ज़त का मज़ाक उड़ा रहे हैं। मतलब तरह तरह की बातें सुनने को मिल रही है समाज से। लोग समझ नहीं रहे हैं कि जो उत्तर प्रदेश सरकार की न्यू गाइडलाइन आई है, कोरोना महामारी को देखते हुए ये शादी की डेट टल गया है। नया डेट जैसे आता है आप सभी को बताया जाएगा। इसके लिए मैं सबसे पहले तो मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ। इसमें हम लोग की कोई गलती नहीं है। हम लोग को बहुत दुख हो रहा है कि हम लोग दिन रात इतना मेहनत किए हैं, दिन को दिन नहीं, रात को रात नहीं समझे कब सोना है, कब बैठना है, कब खाना खाना है। खाना नहीं खाए तो भी हम लोग निकल जाते थे सुबह छः बजे, कब घर आना है कोई टाइम फिक्स नहीं होता था। इतना मेहनत करने के बावजूद हम लोग को मतलब सफल अभी नहीं हुए हैं। लेकिन ये शादी कराया जाएगी ज़रूर, जब जैसे ही डेट आता है कोई नया, आप सभी को सूचित किया जाएगा और ये शादी ज़रूर होगी, चाहे जैसे भी हो।
साथियों, मेरे साथ प्रीति बौद्ध हैं। मैं चाहूँगा कि प्रीति बौद्ध जो हमारे 110 घर हैं, जो बहनें हैं, उनके परिवार वाले भी लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे, उनके लिए आप अभी क्या संदेश देना चाहेंगी इस वीडियो के माध्यम से?
सबसे पहले आप सभी दर्शकों को नमो बुद्धाय, जय भीम। मैं बस यही कहना चाहूँगी कि ये इसमें संस्था की कोई गलती नहीं है। संस्था तो हमेशा से चाहिए कि गरीबों का भला हो, इसलिए उन्होंने ये बीड़ा उठाया सौ बहनों की शादी का। लेकिन शायद सरकार को ये बात जम नहीं रही, इसलिए कि बड़े बड़े अभी बिहार में चुनाव था बड़ी बड़ी रैलियाँ हुई, हज़ारों हज़ारों के दस दस, बीस बीस, पचास पचास हज़ार लोगों की संख्या में भीड़ होती थी तो वहाँ कोरोना नहीं था। लेकिन मात्र सौ बहनों की शादियाँ होंगी, उसमें मुश्किल से बहुत होगा, हज़ार से दस हज़ार यही होगा।
ढाई से तीन हज़ार, इससे अधिक नहीं।
बस इससे अधिक, मान लीजिए मैंने अधिकतर बोला तो उसमें कोरोना हो जाएगा। मतलब जिस गरीबों का अगर किसी का भला हो रहा है तो वहाँ कोरोना है, और बिहार में चुनाव हो रहा है तो बड़ी बड़ी रैलियाँ हो रही तो वहाँ कोरोना नहीं था, और अभी बंगाल में होने वाला है, बंगाल में चुनाव आएगा, फिर वैसे ही रैलियाँ होंगी, फिर कोरोना काल ख़त्म हो जाएगा, फिर जब चुनाव जैसे ही ख़त्म, कोरोना ख़त्म, फिर जैसे ही कोई मुद्दा आए तो कोरोना स्टार्ट। ये है, जनता को मूर्ख बनाया जा रहा है, सोचने की बात है, समझिए आप लोग। और समझिए कि वोट हमें कहाँ देना है, क्योंकि ऐसे लोगों को हम बैठा दिए हैं कि हमें जो गरीबों की बिल्कुल सुन ही नहीं रहा, बिल्कुल रद्द कर दिए डीएम साहब, क्या मतलब है। और अगली डेट कोई सांत्वना नहीं है उस, उस एक सौ दस से मतलब दो सौ बीस परिवार हो चुके हैं दोनों लोगों को मिला के, दो सौ बीस परिवार को कोई सांत्वना नहीं दी गई कि अगला डेट कब तक आएगा, कोई कुछ नहीं बताया गया।
हमारे साथ डॉक्टर दीपक राज जी हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है जो डेट चली है, क्योंकि सारे परिवार वाले परेशान हैं, जिनकी बेटियों की शादी थी, उन्होंने निमंत्रण दिया था, कार्ड भी छपवा दिए थे शादी के कि हमारी बच्ची की शादी युवा सेवा संस्था के द्वारा 15 दिसंबर 2020 को हलदलपुर मैदान में कराई जा रही है और सारे तैयारी हो चुकी थी, लेकिन अचानक से ये स्थगित कर दिया गया। इस पर आपका क्या प्रतिक्रिया है?
<coughs> सबसे पहले आप सभी सम्मानित साथियों को एक स्वर में सादर नमो बुद्धाय जय भीम। जैसा कि रविराज भैया पहले ही बोल दिए थे कि हम सब संविधान के विरुद्ध नहीं जा सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो शादी पंद्रह दिसंबर <clears throat> 2020 को होने वाली थी, उसका डेट टल गया है, क्योंकि आजकल देख रहे हैं कि <clears throat> कैसा शासन है, ठीक है, जिसकी शासन उसकी प्रशासन। तो <clears throat> जो हमारे बैठे हैं कुर्सी पे बड़े बड़े लोग, <clears throat> वही मतलब नहीं चाहते हैं कि किसी गरीब गरीब क्या वो लोग फिर ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहेंगे, पहले वाला राज्य लाना चाहते हैं, ठीक है, जो आज से दस पाँच हज़ार साल पहले चल रहा था।
तो <clears throat> रविराज भैया पहले ही बोल दिए थे कि संविधान के विरुद्ध हम लोग नहीं नहीं जा सकते। तो वही बात है कि संविधान के विरुद्ध हम लोगों को कुछ करना नहीं है। अगला डेट आने तक हम लोगों को इंतज़ार ही कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते।
तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और उन लोगों तक बात को पहुंचाइए कि परेशान ना हो, हम इन बहनों की शादी कराएंगे, ज़रूर कराएंगे और करा के ही रहेंगे। ये हमारी पूरी युवा जो टीम है, युवा शक्ति सेवा संस्था के द्वारा इसने प्रण लिया है कि 110 इन गरीब बहनों की शादी हम लोग कराएंगे। बस प्रशासन से अगली डेट कब हमें मिल रही है तब तक आप लोग इंतज़ार करें। आप सभी से हम लोग एक बार क्षमा चाहते हैं, हम लोग मजबूर हैं सरकार के आगे, आप लोग परेशान न होइए। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम।
जय भीम।
जय भीम।